हेलो फ्रेंड्स, आइए आज हम लोग देखते हैं लेक्चर टू fundamental of computers का, जिसमें हम लोग को मेनली पढ़ना है इनपुट output device के बारे में। इसके पहले हम लोगों ने बेसिक ऑफ कंप्यूटर के बारे में जाना है और उसके कुछ डिटेल्स को हमने लेक्चर वन में पढ़ा है। अब हम लोग लेक्चर टू में आ, आगे की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि ये सब्जेक्ट जो है आपको, आप किसी भी क्लास में हो या किसी सेमेस्टर में हो या फिर किसी एग्ज़ाम को दे रहे हो जिसमें fundamental ऑफ कंप्यूटर सब्जेक्ट्स है, तो आपके हर एक सब्जेक्ट को, हर एक कोर्स को वो सेटिस्फाई करेगा ये सब्जेक्ट, जो ये प्लेलिस्ट जो मैं पढ़ा रही हूँ। आइए देखते हैं definition of input and output device. क्या होता है input output device? And input device जिसको हम लोग I/O device भी कहते हैं, and input output device often referred to simply as I/O device, ठीक है, is a hardware component of computer system that facilitates the interaction between the computer and external world. यहाँ एक्सटर्नल वर्ल्ड मतलब हम लोग, आ, मतलब ये कंप्यूटर को बाहरी दुनिया से इंटरेक्ट कराने के लिए हेल्पफुल है। जैसे कि ये कंप्यूटर है मान लीजिए, ठीक है, बाहरी दुनिया इसको इंटरेक्ट कैसे करेगी? किसी डिवाइस से, ठीक है, और बाहरी दुनिया कंप्यूटर के भाषा को कैसे समझेगी, वो भी होगा कोई डिवाइस जिसको हम लोग कहते हैं output device, राइट। अभी हमारा ये रहा कंप्यूटर। अभी हमने क्या किया कि यहाँ पे लॉट्स ऑफ input devices का सेट्स हमारे पास है ऑलरेडी, जो कि हम लोग यूज़ करेंगे अपना इनपुट देने के लिए, और कंप्यूटर की भाषा को समझने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे output device को। इसको हम लोग क्या कहते हैं? I/O device भी कहते हैं। I/O device भी, ये टर्म जहाँ भी लिखा होगा तो आप समझ सकते हैं इसका मतलब इनपुट होता है और इसका मतलब आउटपुट होता है, ठीक है। और ये क्या होता है? It is a hardware component, ये भी याद रखना है, ठीक है। These devices enable user to input data और commands into the computer and receive output और रिजल्ट्स फ्रॉम द कंप्यूटर। जैसा कि मैं समझा रही थी कि अगर आप कंप्यूटर को कोई कमांड देना चाहते हो तो क्या करोगे? input device का यूज़ करोगे। और कंप्यूटर के कमांड को रिसीव करना चाहते हो या समझना चाहते हो तो क्या करोगे? output device को यूज़ करोगे। एक बार इस डायग्राम को समझते हैं। CPU, memory, it means a computer. क्या है हमारा input device से हम लोग इसको डेटा दे रहे हैं और output device के थ्रू मेमोरी से कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन हम ले रहे हैं। तो क्लियर हुआ हमारा इनपुट output device का जो भी सिनेरियो था वो। नेक्स्ट समझते हैं क्लियरली, हम लोग बात करते हैं अभी सिर्फ input device पे कि input device क्या होता है। Input devices are essential component that allows user to interact with computers and provide data to the system. इसका काम होता है कि ये कंप्यूटर से इंटरेक्ट करे और डेटा प्रोवाइड करे कंप्यूटर को। कॉमन input devices, कुछ कुछ input devices का नाम है जो इसमें दिया गया है keyboard. जैसे कि अभी आप लैपटॉप में हो तो keyboard टाइप करोगे तो आपका, आप कंप्यूटर को कमांड दे सकते हो, मतलब कुछ आप कंप्यूटर को भेज रहे हो, कोई डेटा आप कंप्यूटर को भेज रहे हो, तो ये हमारा input device के अंदर आ गया। mouse, mouse क्या हुआ कि आप जैसे mouse को क्लिक करते हो, आप करते हो बाहर में क्लिक, कंप्यूटर के बाहर mouse को टच करते हो और कंप्यूटर के अंदर एरो आपका लेफ्ट राइट करता है, राइट। तो वो भी क्या कर रहा है, कमांड दे रहा है आपके कंप्यूटर को, तो वो क्या हो गया, वो भी एक input device हो गया। टच स्क्रीन, आजकल फोन आया है हम लोग का, टच स्क्रीन फोन आया है, touch screen laptop, touch screen tab, जो भी चीज़ें टच स्क्रीन है, आप बाहर से टच करके अपने कंप्यूटर को इनपुट दे पा रहे हो। माइक्रोफोन, जैसे कि मैं अभी माइक यूज कर रही हूँ आप लोगों को पढ़ाने के लिए, तो ये क्या कर रहा है कि हम जो बोल रहे हैं इसको एज अ इनपुट ले करके प्रोसेस करके और ये कंप्यूटर में स्टोर कर रहा है। तो माइक्रोफोन भी क्या हुआ, एक तरीके से बाहरी दुनिया से डेटा ले रहा है, मेरे से डेटा ले रहा है, तो ये क्या कर रहा है, ये भी input device की तरह काम कर रहा है। वेब कैमरा, जैसे कि कैमरा जो होता है, जैसे कि हम लोग कब फोटो क्लिक करता है, तो ये भी इनपुट ले रहा है डेटा को, ठीक है। इनपुट डिवाइसेस में कुछ types हुए हैं, जैसे मैनुअल डेटा एंट्री डिवाइसेस और direct data entry devices. Manual मतलब कि हम लोग टाइप करके या क्लिक करके उसको डेटा देते हैं हम लोग कमांड, जैसे कि keyboard, mouse, joystick, microphone, touch screen, touch pad, light pen, web camera, voice recognition system. ये सब चीजें याद रखिएगा, क्वेश्चन जरूर पूछेगा इससे। और डायरेक्ट क्या है, scanner, barcode reader, M I C R, O C R, sensors, biometric systems, retina scan, fingerprint, ठीक है। आइए अपना नेक्स्ट देखते हैं keyboard के बारे में डिटेल में। keyboard कुछ इस तरीके से देखने में होता है, मतलब थोड़ा थोड़ा आपका स्ट्रक्चर चेंज हो सकता है, लेकिन keyboard कुछ ऐसा होता है। The keyboard is a primary input device for typing text and entering commands, ठीक है, सबसे प्राइमरी input device है। It contains alpha numeric keys, इसमें कीज होते हैं, alpha numeric keys, functional keys and special keys like C T R L, A L T and shift.
Okay, pressing a key generates an electrical signal which the computer interprets as input. ये एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजता है की प्रेस करने पर, जो कंप्यूटर को समझाता है कि क्या इनपुट है, राइट। आइए अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, mouse. mouse में क्या है, जैसे वायर है, यहाँ इसका आपका स्क्रॉल है, यहाँ पे राइट बटन है, यहाँ पे लेफ्ट बटन है, यहाँ पे बॉडी है। जैसा कि हम जानते हैं ये भी एक input device है। The mouse is a pointing device use to control the cursor on the screen. Screen पे पॉइंट करने के लिए अभी आप देखो मैं क्या कर रही हूँ, मैं ये, ये जो एरो बना रही हूँ monitor के हेल्प से कर्सर घुमा रही हूँ। बाहरी दुनिया में बैठ के कंप्यूटर पे ये आप देख रहे हो मैं कर्सर को घुमा रही हूँ, ये जो कर्सर घूम रहा है ये mouse का काम है। It typically has two or more buttons and a scroll wheel for additional functionality. इसको क्या बोलते हैं, बीच में जो होता है scroll wheel. User can click, double click, right click and drag items using the mouse. Okay, next touch screen. इसके बारे में तो भाई सब कोई फैमिलियर है क्योंकि हर कोई टच स्क्रीन फ़ोन यूज़ कर रहा है। तो टच स्क्रीन फ़ोन से आप लोग जो जो काम कर पाते हो वही इसके बारे में लिखा है। Touch screen have become popular in smartphones, देखिए, टैबलेट्स एंड सम लैपटॉप्स। मतलब सारा लैपटॉप आपका टच स्क्रीन नहीं होता है, ये बोलना चाह रहा है। They allows user to interact directly with the display by tapping, swapping and pinching. Okay, capacitive touch, touch screens use electrical charge while resistive touch screen respond to pressure, याद रखिएगा। ओके, आइए अपना नेक्स्ट joystick. ये क्या है हमारा input device, याद रखना है। ये क्या है हमारा input device. A joystick is a pointing device, point करने का काम करता है, that is use to move the cursor of a computer screen. Computer screen का कर्सर मूव करने के लिए इसका काम होता है। ये स्पेरिकल बॉल्स, यहाँ पे बॉल्स होते हैं, is attach to both the bottom and top ends of the stick. Okay, and in a socket the lower spiral balls slides, ये स्लाइड भी करता है। You can move the joystick in all four direction. Okay, चारों डायरेक्शन में आप इसको मूव कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा light pen. Light pen जैसे कि आजकल टैब वेब आया है जिसमें एक पेन भी दिया रहता है जिससे आप टच कर करके इसका काम। Light pen is a type of pointing device that looks like a pen.
पेन की तरह दिखने वाला कोई चीज होता है जो पॉइंट करने के काम होता है। It can be use to select a menu item और to draw on the monitor screen. A photo cell and an optical system are enclosed in a tiny tube. When the tip of a light pen is moved across a monitor screen while the pen button is pushed, the photocell sensor element identifies the screen location and provides a signal to the CPU. मतलब इसमें क्या होता है कि आपका जो पेन में, पेन के बटन को आप पुश करोगे, इसमें एक फोटोसेल सेंसर होता है जो आइडेंटिफाई करता है स्क्रीन के लोकेशन को। तो ये सब टर्म्स को याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा scanner. हम लोगों ने, आ, आपने scanner को यूज किया होगा अपने लाइफ में ऑलरेडी। हो सकता है किसी ने joystick नहीं यूज किया होगा, light pen में भी नहीं किया होगा, लेकिन scanner किया होगा। A scanner is an input device that function that function similarly to a photocopier. ठीक है, जैसे हम लोग फोटोकॉपी करवाने जाते हैं वैसा ही scanner भी हमारा काम करता है। It's employed when there information on a paper that needs to be transferred to the computer's hard disk for subsequent manipulation. The scanner collects images from the source and converts them to a digital format that may be saved on the on a disk before they are printed. These images can be modified. ये कहना चाह रहा है कि आप एक फोटोकॉपी लेके गए अपने पास, या आप एक ओरिजिनल अपना सर्टिफिकेट लेके गए, आपने इसमें डाल दिया अपना वो सर्टिफिकेट, ठीक है, ये स्कैन करेगा और कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में या डिवाइस में इसका सॉफ्ट कॉपी भी सेव कर देगा। आप इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हो तो कर लो, और करके फिर हार्ड कॉपी प्रिंट आउट निकाल लो। ये काम होता है scanner का। नेक्स्ट input device है, input device है कौन सा हमारा, ये है हमारा माइक्रोफोन जो मैं अभी यूज कर। A microphone is an audio input device that captures sound and converts it into a digital data. Okay, it is used for voice commands, audio recording, video conferencing and more. ये तो आप लोगों ने देखा होगा। ये भी मतलब लाइक माइक जो आप यूज करते हो ना, वो आपका एक तरीके से माइक्रोफोन जो है वो input device है, चाहे वो माइक आपका ईयरफोन का ही क्यों ना हो। Microphones are essential in applications involving voice input. जहाँ भी वॉइस का काम होता है, वॉइस को आपको ट्रांसफर करना होता है या वॉइस को सुनना होता है या आपको वॉइस को बोल के डिजिटल डेटा में ट्रांसफॉर्म करना होता है, वहाँ पे माइक्रोफोन का काम आता है, जो कि एक input device है। नेक्स्ट input device है webcam.
Webcams are video input devices commonly found in laptops and external peripherals. Like यहाँ पर आप अपने कंप्यूटर के ऊपर देखोगे, मेरे सिस्टम के ऊपर में जो कैमरा लगा है वो भी webcam है। हर लैपटॉप में webcam होता है मैक्सिमम, और आपके फ़ोन में भी कैमरा होता है, या फिर एक्सटर्नली आप किसी किसी शॉप पे भी webcam देखे होंगे, कैमरा लगा करके रखा है। They capture video and images, ये इमेज और वीडियो दोनों ही कैप्चर करता है, साउंड के साथ भी करता है, and video conferencing, live streaming and online communication के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि अभी मैं लाइव सेशन लेने लगूं तो हम और आप लाइव बैठे होंगे और यह वेब कैमरा जो है वो यूज़ करेगा, काम करेगा हम दोनों के बीच में as a communication medium. Webcams plays a crucial role in remote work and virtual meetings. जैसे कि अभी हम लोग ऑफिस में मीटिंग वगैरह करेंगे और वीडियो मीटिंग है, टीम कॉल मीटिंग है, वर्चुअल मीटिंग चल रहा है, तो हम लोग webcam अपना ऑन करेंगे और हम लोग वर्चुअली इंटरेक्ट कर सकते हैं, फिजिकली प्रेजेंट होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे तो webcam का बहुत सारा यूज़ है, कैमरा का बहुत यूज़ है। नेक्स्ट है, हम आ गए हम लोग output device पे कि क्या होता है output device. Output device displays और present data generated by computers to users. Computer जो भी जनरेट करता है उसको दिखाने का काम करता है output device. Common output device are monitor, printer, speaker, headphone, projector. जैसे कि monitor कैसे काम करता है, monitors are visual output devices that displays image, text and videos from the computer. मतलब आपने इनपुट किया कि व्हाट इज monitor और उसने प्रोसेस किया कंप्यूटर ने, और कंप्यूटर ने आपको फटाक से monitor पे डिस्प्ले कर दिया कि दिस इज monitor. तो then monitor is also output device, जो कि आपने गूगल किया what is a laptop, what is a mouse, और mouse का फोटो के साथ साथ आपको उसका डिस्क्रिप्शन भी दे दिया। तो क्या किया, वो एक तरीके से आपको दिखाने का काम किया, आप उसको पढ़ पा रहे हो, आपके लिए वो output device हो गया वो एक, ठीक है। They come in various types such as LCD, LED and OLED, offering different resolutions and refresh rate, rates. मतलब बहुत क्वालिटी का monitor आता है, जि-, मतलब जो जितना रेंज का लेगा उतनी फैसिलिटीज होती है। आपको एलसीडी लेना है, एलईडी लेना है, ओलेड लेना है, आप घर में टीवी भी लेते हो तो बहुत टाइप का टीवी आता है। Monitors are essential for everyday computing task and multimedia entertainment. हम लोग monitor एक डिस्प्ले है, जैसे हमारा फ़ोन भी एक डिस्प्ले है, हम लोग कैसे कर सकते हैं बिना डिस्प्ले के, कैसे क्या हम लोग, अ, देख पाएंगे, कुछ नहीं देख पाएंगे। टीवी में भी बिना, अ, स्क्रीन ही नहीं होगा तो क्या देख पाएंगे, लैपटॉप में काम कर रहे हैं स्क्रीन नहीं होगा तो क्या देख पाएंगे, मतलब monitor नहीं होगा तो क्या देख पाएंगे। नेक्स्ट हमारा output device है printer. printer तो हम सब लोगों ने यूज़ किया होगा, सॉफ्ट कॉपी लेके जाते हैं और प्रिंट आउट निकाल के लेके आते हैं। Printers produce hard copies of the digital documents, images और ग्राफिक्स।
Inkjet printers and laser printers are two common types. Printers are used for various applications including document printing and photo printing. Next है हमारा स्पीकर। स्पीकर किस लिए काम आता है? हम लोग के घर में स्पीकर होता है, कुछ भी गाना सुनना है या फिर कोई भी चीज़ लाउड में सुनना है, टीवी में भी स्पीकर होता है, लैपटॉप में भी होता है, फ़ोन में भी स्पीकर, इनबिल्ट स्पीकर होता है। अगर स्पीकर नहीं होगा तो बाहर आवाज़ कैसे आएगी? मतलब एक तरीके से टेक्नोलॉजी का ये बोलने का एक माउथ होता है, मतलब वो बोलेगा कैसे? आपका लैपटॉप बोलेगा कैसे? स्पीकर के थ्रू बोलेगा। आप उसमें कुछ भी सुनना चाह रहे हो, बोलेगा कैसे? उसका मतलब क्या बोलूँ मैं, मुंह है, माउथ है उसका बोलने का। आप समझोगे कैसे? वो जब तक बोलेगा नहीं आप समझोगे कैसे? तो वो बोल जो रहा है वो स्पीकर के थ्रू बोल रहा है, ऑडियो जो बाहर आ रहा है वो स्पीकर के थ्रू आ रहा है। Speakers are audio output devices that produces sound from the computer. They come in different configurations such as stereo, stereo 2.1, 5.1 and surround sound. Speakers enhance the multimedia experience and are cruci-, uh, crucial for gaming and entertainment. हर चीज़ के लिए तो स्पीकर की ज़रूरत पड़ती ही है। स्पीकर मतलब एक्सटर्नल स्पीकर की ही बात नहीं हो रही है, आपके टीवी, टीवी में जो इंटरनल स्पीकर भी लगा हुआ है उसकी भी बात हो रही है। बात करते हैं प्रोजेक्टर का। हम लोग पहले मूवी देखा करते थे तो मूवी कैसे चलता था, पीछे प्रोजेक्टर चल रहा है और आगे, अ, कपड़ा है और उसमें डिस्प्ले कर रहा है। अभी भी हम लोग थिएटर में जाते हैं तो आप जब पीछे घूम के देखोगे एक छोटा सा होल होता है, जिस पर जाना तो जरूर देखना, तो एक होल जैसा होता है और उसमें से एक लाइट आ रही होती है। तो वो क्या करता है, वो आउटपुट देता है, वो आपको वो सीन चला रहा होता है जो कि पर्दे पे दिखता है। Projectors are used to display large scale images और वीडियोज ऑन स्क्रीन्स और surfaces. They find application in presenting home theaters, classrooms and more. Projectors can be mounted on the ceiling or used as a portable devices.